आज मेरी भाभी Kitchen में आते ही मुझसे ज़ोर से बोलने लग गई कि अरे ये तुम क्या कर रही हो, Kitchen से बाहर निकलो, इस तरीके से रोटी को भला कोई फ्राई करता है क्या? तो मैंने भाभी को बोला कि अरे भाभी आप मेरी बात तो सुनो। भाभी बोली कि तुम तो सारा सामान ख़राब करने पे तुली हुई हो, इस तरीके से तो सारी चीज़ें ख़राब हो जाएगी। तो मैंने भाभी को बोला कि भाभी मुझे बनाने तो दो। भाभी बोली कि तुम क्या बना रही हो? तो भाभी को मैंने बताया कि भाभी सबसे पहले ना मैंने आटे को गूँथ लिया था और अब आप है ना मुझे इसकी रोटी बनाने दो। लेकिन मेरी भाभी बोली कि इस तरीके से तुम तो सारी चीज़ें ख़राब कर दोगी और ये क्या, अरे इतना सारा तेल भला कोई लेता है क्या, इस तरीके से तो सारा तेल जो है ख़राब हो जाएगा। मैंने बोला कि ख़राब नहीं कर रही हूँ, बस इस तेल का इस्तेमाल करूँगी और आपके लिए बहुत ही बढ़िया सी रेसिपी बनाऊँगी। तो यहाँ पर मैंने है ना रोटी को बना लिया है और रोटी को अभी सेकना बाकी है। धीरे धीरे करके मैंने यहाँ पर रोटी को भी सेक लिया था। तो दोस्तों तब तक आप मुझे कमेंट करके बता दीजिए कि आप ये वीडियो देश के कौन से कोने से देख रहे हैं, ताकि मैं आपका thanks कर सकूं। पिछला thanks जाता है संध्या जी को जाता है लुधियाना पंजाब से और वीना जी को जाता है मॉरिशस से। तो यहाँ पर मैंने रोटी को फाइनली सेक लिया और दूसरी तरफ तेल को जो है वो मैंने गर्म होने के लिए रख दिया था। तो इस इस तरीके से मैंने यहाँ पर एक छलनी का इस्तेमाल किया है और इसको कुछ इस तरीके से मैंने यहाँ पर करछी की मदद से प्रेस कर लिया है। जी हाँ, ताकि हम है ना इसको अच्छे से फ्राई कर सके। भाभी बोलने लग गई कि रोटी को तो ऐसे ही खाया जाता है, इस तरीके से फ्राई करने की क्या ज़रूरत है। तो मैंने बोला कि भाभी कई बार रोटी खाने का मन नहीं होता, फिर ऐसा मन होता है कि कहीं बाहर से कुछ बढ़िया सा मंगवा ले। तो मेरा भी आज कुछ ऐसा ही मन हो रहा था, तो मैंने सोचा कि अपने अपने लिए तो बना ही रही हूँ, फिर सबके लिए भी बना लूँ, बाहर से क्यों पैसे खर्च करने। तो भाभी बोली कि तुम तो रहने ही दो, तेल ख़राब कर रही हो, रोटी भी ख़राब कर रही हो, अगर ऐसी बात है तो इस तरीके से सारी चीज़ों को भला कोई ख़राब करता है क्या, अगर ऐसी बात है तो कुछ बढ़िया सा बनाती ना। तो मैंने भाभी को बोला कि भाभी मैं बढ़िया सा ही बना रही हूँ, आप बेफिक्र हो जाओ। तो यहाँ पर मैंने दो चार रोटी जो है वो पहले ही फ्राई कर ली थी और इसको भी मैंने कुछ इस तरीके से अच्छे से फ्राई कर लिया है। भाभी बोली कि मुझे तो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है, ऐसे लग रहा है जैसे सारी चीज़ें आज ही ख़राब हो जाएगी। तो क्या दोस्तों आपने भी कभी इस तरीके से रोटी को फ्राई किया है? अगर नहीं किया तो मेरे कहने पर सिर्फ एक बार इस तरीके से रोटी को फ्राई कर ले, क्योंकि ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार होगी और आपके ढेर सारे पैसे भी बचाएगी, क्योंकि ये रेसिपी है ही इतनी ज़्यादा लजीज कि आपको इसे बाहर महंगे दामों में खा कर आना पड़ता है, लेकिन घर पर आप बहुत ही आसानी से अपने घर पर बनाकर तैयार कर सकते हैं, ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगेगी। मेरी भाभी को तो लग रहा था कि आज मैं सारा तेल ही ख़राब कर दूँगी। तो यहाँ पर मैंने रोटी को फ्राई कर लिया था और अब मैंने इसको डाल दिया है एक प्लेट में और इसी के साथ में मैंने यहाँ पर दूसरा पैन लिया है जिसमें मैंने थोड़ा सा ऑयल और थोड़ा सा जीरा डालकर इसको गर्म होने के लिए छोड़ा और साथ ही साथ मैं यहाँ पर आलू को भी ले आई थी और आलू मैंने पहले ही बॉयल कर रखे थे, उनको मैंने कुछ इस तरीके से अच्छे से जो है क्रश करना शुरू कर दिया।
आलू तोड़ के दिखानी।
ये देखिए किस तरीके से आलू को जो है अच्छे से क्रश कर दिया और अब इन सबको जो है मैं थोड़ा सा भून लूँगी। जीरा और आलू को हमें बहुत ही अच्छे से भूनना है और आपको तो पता ही है कि जीरा आलू में यार कितना ज़्यादा अच्छा लगता है खाने में, तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। अब आप सोच रहे होंगे कि मैं जीरा आलू बना रही हूँ, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मैं जीरा आलू तो बिल्कुल भी नहीं बना रही हूँ, बल्कि मैं बहुत ही ख़ास सी रेसिपी बना रही हूँ जो आपको थोड़ी देर में पता चल जाएगा। और पता है क्या, इस रेसिपी को बनाने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा। तो यहाँ पर मैंने जो है थोड़े से मसाले डाल दिए, जैसे कि लाल मिर्ची, थोड़ा सा गरम मसाला या फिर आपके पास में चाट मसाला है तो आप चाट मसाले का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और थोड़ा सा मैंने यहाँ पर नमक भी डाल दिया था। तो इसी के साथ में थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया भी डाल दिया। धनिया भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है और धनिया तो यार स्वाद बढ़ाता ही है। तो मेरी भाभी को अब समझ में आने लग गया था कि हाँ मैं कुछ बहुत ही बढ़िया सा बनाने वाली हूँ। तो यहाँ पर एक कटोरी जो रोटी की मैंने तैयार करी थी बस वही मैंने ले ली है और ये सारे जितने भी आलू थे, जो आलू जीरा है वो मैंने इसमें डाल दिए। ऊपर से मैंने यहाँ पर प्याज को भी स्प्रिंकल कर लिया और साथ ही साथ थोड़ा सा टमाटर भी मैंने डाल दिया। टमाटर के साथ साथ मैंने यहाँ पर दही का इस्तेमाल किया है। अब आप सोच रहे होंगे कि भाई ये हो क्या रहा है, कभी प्याज जा रहे हैं कच्चे, कभी टमाटर जा रहा है, कभी ये पुदीने की चटनी जा रही है। तो मैं आपको बता दूं कि मैंने यहाँ पर घर पर ही चाट कटोरी बनाई है, वो भी रोटी को फ्राई करके। इसी के साथ में मैंने यहाँ पर केचप भी डाल दिया है और अब मैं यहाँ पर डालने वाली हूँ थोड़े से और प्याज। अगर आपके पास में पता है कि अनार हो तो थोड़े से अनार के दाने भी डाल देना, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। और यहाँ पर मैंने इसे थोड़ा सा और सजाने के लिए टमाटर भी डाल दिए थे और थोड़ी सी ये जो नमकीन भुजिया होती है ना वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है, तो वो भी डाल दी थी। और इसी के साथ में मैंने यहाँ पर थोड़ा सा धनिया भी स्प्रिंकल कर दिया। और अब मैं डालने वाली हूँ यहाँ पर थोड़े से नमक और चाट मसाला जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है, और साथ ही साथ चकुंदर को भी मैंने यहाँ पर रख दिया है। तो आप बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। मैं चलती हूँ, बाय बाय।